नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आप सचमुच में चाहते हो ना कि लोग आपसे बात करने के लिए भी तरसें, लोग आपकी अटेंशन पाने के लिए तरसें, लोग आपके पीछे भागें, आपको किसी के पीछे भागने की जरूरत ना पड़े, लोग आपका होना चाहें, लोग आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहें, आप एकदम अट्रैक्शन से भरे हुए हों, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो? जीना शुरू करो यार, जीना शुरू करो। आजकल लोग सब कुछ सीख गए हैं, पता नहीं कहाँ से कहाँ तक पहुँच गए हैं, पर जीना नहीं आता, जीना भूल गए हैं। और जो लोग जीना भूल जाते हैं ना, जो कि ज्यादातर लोग हैं, वो केंद्र नहीं बन पाते उस जगह का। आप किसी भी ऐसे इंसान के साथ में ना बात करना खुद ही नहीं पसंद करोगे जो जीना भूल चुका है, जो खुद तरस रहा है जिंदगी के लिए, जो खुद तरस रहा है किसी के पीछे भागने के लिए, जो खुद तरस रहा है अटेंशन के लिए, जो खुद एक अटेंशन सीकर है। अटेंशन सीकर बनने की जरूरत ही नहीं है। आप, आप ऐसे हो जाओ जैसे एक क्लब है, ठीक है, और आप ऐसे नाच रहे हो जैसे कोई देख ही नहीं रहा और वहाँ पर हजारों लोग हैं, लेकिन आप ऐसे नाच रहे हो जैसे कोई देख ही नहीं रहा। ये पागलपना सा लग सकता है, लेकिन वो सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव इंसान लगेगा। इसलिए ना जीना शुरू करो, खुश होना शुरू करो, अपने जिंदगी को ना अपने ढंग से, अपने तरीके से, एक पॉजिटिव वे में अपने आप को अपग्रेड करते हुए। हमें हर चीज करनी है, हमें पैसे भी कमाने हैं, हमें नॉलेज भी चाहिए, हमें एक पॉजिटिव इंसान भी बनना है, हमें अपनी लाइफ में रिश्ते भी अच्छे करने हैं, वो सारी चीजें ठीक है, लेकिन उन सारी चीजों से सबसे पहले कौन सी चीज है ना, मेरा जीवन। मुझे जीना आना चाहिए यार, मुझे झूम जाना आना चाहिए, मुझे नाच लेना आना चाहिए, मुझे ऐसे हो जाना चाहिए कि हम्म, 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 दुनिया की किसी कोई ताकत नहीं है जो मुझे हिला सकती है। हिलूँगी मैं, लेकिन मुझे पता है कि उसका टाइम ड्यूरेशन कितना है भैया, इतने टाइम तक मैं हिलूँगी, इतने टाइम तक मुझे परेशानी होने वाली है, मैं लूँगी भी उसे अपने सर पे। अब इंसान हूँ, है ना, तो परेशानी आएगी तो ले भी लेंगे उसे थोड़ा सा अपने सर पर, लेकिन उस परेशानी में अगर मेरा डांस हिल जाएगा ना, तो उसका भी अपना टाइम सेट है कि इतना टाइम है भैया ये परेशानी के अंदर झूम लेने का, कोई बात नहीं। मुझे तो परेशानी में भी झूमना आता है, मुझे तो परेशानी में भी नाचना आता है, मुझे परेशानी को भी डांस करके हैंडल करना आता है। और ये डांस करना वही तक दिना दिन वाला ही नहीं है, ये डांस करना ऐसा है कि आप खुश हो, आप अपने इस जीवन का ना जश्न मना रहे हो। ये जीवन ही प्रीशियस है। आप अपनी एक एक सांस में स्माइल करते हो। आप एक खुश इंसान हो, आप एक बिंदास इंसान हो, आप अपनी जिंदगी को अच्छे से जी रहे हो। आपको पता है कि आपको किसी और को कष्ट नहीं पहुंचाना, आपको किसी और का फायदा नहीं उठाना, आपको किसी और का कुछ गलत नहीं करना, अपने फायदे के लिए भी किसी और का कुछ गलत नहीं करना, लेकिन अपने साथ भी कुछ गलत नहीं होने देना। अपने आप को बेस्ट बनाना, अपने जीवन को बेस्ट बनाना, जीवन को बेस्ट बनाना, जीवन को बेस्ट बनाना। याद रखना मैं क्या बोल रही हूँ, जीवन को बेस्ट बनाना। जीवन को बेस्ट बनाना सिर्फ यही नहीं होता कि हमने पैसे कमाने सीख लिए, हमने कुछ लैंग्वेजेस सीख ली, हमने कहीं से बहुत सारा नॉलेज ग्रहण कर लिया, ये पार्ट है। उससे पहले वो एक बच्चा है जो झूमता है अंदर, वो नाचता है। आप देखो बच्चों को, देखो उनको सब कुछ ऐसे मिल जाता है, वो खुश रहते हैं, वो जीना जानते हैं। और जैसे जैसे वो बच्चा बड़ा होता है, उसका बच्चा खत्म हो जाता है, उसके बाद वो भूल जाता है झूमना, उसको शर्म आती है झूमने में, उसको शर्म आती है ऐसे खिलखिला करके हंसने में, उसे शर्म आती है खुल जाने में, उसे शर्म आती है ये समझने में कि वो जीवन था और ये पता नहीं क्या है। सब कुछ कीजिए, लेकिन आप सच में चाहते हो ना कि लोग आपसे बात करने के लिए तरसें, तो आपको वो बनना पड़ेगा। आपको झूमना आना चाहिए, आपको डांस करना आना चाहिए, आपको अपने जीवन को जीना आना चाहिए। ऐसे मस्त इंसान, ऐसे मस्त मौला इंसान, ऐसे खुश होने वाले इंसान, ऐसे अपने जीवन का जश्न मनाने वाले इंसान दुनिया के सबसे बड़े अट्रैक्शन का केंद्र होते हैं। क्योंकि हमें दूसरों से कुछ नहीं चाहिए होता, हमें दूसरों से वो अटेंशन नहीं चाहिए। दूसरे उस चीज को आ करके बताएं कि हमें ऐसे खुश होना है, हमें ऐसे चलना है, ये सही है, ये गलत है। हमारी अंतरात्मा जानती है भाई कि ये सही है, ये गलत है, मुझे ये पता है। देखिए मेरी लाइफ का ना एक ही फंडा है, मेरी वजह से किसी और की आत्मा को कष्ट ना पहुंचे, बस बस। मुझे किसी और को कष्ट नहीं पहुंचाना, लेकिन वही आत्माओं में मैं भी तो एक हूं, तो मुझे अपने आप को भी कष्ट नहीं पहुंचाना। किसी का गलत करना नहीं, अपना गलत होने देना नहीं। अगर आप ऐसे बन गए ना, लोग तरसेंगे आपसे बात करने के लिए। आपके चेहरे की जो जेन्युइन स्माइल होगी ना, उस चीज से जुड़ना चाहेंगे वो कि ये क्या है, ये कौन सी चक्की का आटा खाता है यार, ये कौन सी चक्की का आटा खाती है, इसने कौन सी ऐसी किताब पढ़ करके जीना सीख लिया है। कुछ नहीं है यार, आपके जीवन की एक छोटी सी किताब है, जीवन जी लो, उसे घसीटो मत। और आप जब जीवन जियोगे ना, आप अट्रैक्ट करोगे तगड़े तरीके से, क्योंकि यहाँ जीते ही नहीं है लोग, भूल चुके हैं अपने आप को, ऐसे हो गए नहीं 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 नहीं, कोई देखेगा तो क्या सोचेगा, कोई करेगा तो क्या सोचेगा, किसी ने ऐसे बोल दिया तो कोई ऐसे बोलेगा कि इतना एक्टिंग करती है, कोई बोलेगा ये करता है, अरे यार ठीक है यार, उनका काम ही है, वो फ्री में बैठे हुए हैं, उनके पास काम ही है, इसलिए मैं जीना छोड़ दूं क्यों?
क्यों? अपने आप को याद दिलाया करो, क्यों? क्योंकि ये चार लोग मुझे देखेंगे। अरे यार कम ऑन, ये चार लोग हैं ना, कुछ नहीं देखेंगे। आप आए हो, कुछ साल जियोगे, चले जाओगे। यही आपसे बात करने के लिए तब तरसेंगे जब ये आप बीच वाला समय बढ़िया से जी करके निकालोगे, हर चीज करोगे इसमें। और ऐसा इंसान ही सब कुछ बहुत आसानी से कर पाता है, नॉलेज भी बहुत आसानी से ग्रहण कर पाता है, क्योंकि वो जी रहा है ना, उसको पता है ना कि यार ये चीजें भी मेरे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। पैसा भी आसानी से कमा लेगा क्योंकि वो जी रहा है ना यार, पैसा भी जीना चाहता है यार उसके साथ में। अब समझो, नॉलेज भी उसके साथ जीना चाहता है। कौन जीना नहीं चाहता यहाँ? सब कुछ तो एनर्जी है, सब कुछ यहाँ पर उसी मोड पर रहना चाहता है, सब कुछ यहाँ पर जीना चाहता है। अगर हम जीना भूल गए तो वो सब भी जीना भूल जाएं। क्यों? हमें याद दिलाना पड़ेगा कि मुझे जीना है यार, मुझ, मुझे पंगे लेने ही नहीं है ऐसे लोगों के साथ में, मुझे अपने समय को बर्बाद करना ही नहीं है। जहां पर मुझे हर वक्त रगड़ना पड़ रहा है, मुझे हर वक्त घिसटना पड़ रहा है, जहां पर मुझे ये बताना पड़ रहा है, जहां पर मुझे अपनी क्लैरिफिकेशंस देनी पड़ रही हैं, जस्टिफिकेशंस। अरे भाई मुझे कुछ करना ही नहीं है, मुझे नहीं करना है ये। ऐसे लोग जाओ, सफाई चाहिए मुझे अपने लाइफ में। और आप जीना शुरू करो, फिर वही लोग तरसेंगे आपकी लाइफ में आने के लिए, क्योंकि आप जी रहे हो। और आप जी रहे हो ना तो आप अट्रैक्ट कर रहे हो, जीवन को ही अट्रैक्ट कर रहे हो यार, पैसे को अट्रैक्ट कर रहे हो, नॉलेज को अट्रैक्ट कर रहे हो, हर एक चीज को अट्रैक्ट कर रहे हो। आप खुद गिन करके बता दो कि ऐसे कितने लोगों को आप खुद ही जानते हो जो जिंदा दिली के साथ जीते हैं। आप अगर जानते हो ऐसे किसी इंसान को तो अब उसका जीवन आप देखो, उसके पास किसी चीज की कमी नहीं है, क्योंकि वो अपने अंदर से ही संतुष्ट है, वो खुश है, वो अंदर से भरपूर है। और जो इंसान अंदर से भरपूर है ना, प्रकृति उसे सब कुछ दे देती है, क्योंकि वो अट्रैक्ट करता है ना, उसी एनर्जी में रहता है। जियो जियो, तरसेंगे लोग आपके साथ रहने के लिए, मैं सच में बोल रही हूँ, जीना शुरू करो, ठीक है। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you, Tata.